हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? Welcome to the live session of Doubtnut. So आज हम मिले हैं किसी एक स्पेशल गाइडेंस के लिए, ठीक है। मैं यहाँ पे आपके सामने खड़ी हूँ, आपको बताऊंगी एक कुछ स्पेशल टिप जिससे आपके लिए हो जाएगा बच्चों हिस्ट्री को पढ़ना आसान। हिस्ट्री का नाम सुनते ही एक ही वर्ड आता है कि बहुत बोरिंग है। I know कई बार ऐसा होता होगा कि आपको बोरिंग लगेगा, ठीक है, लेकिन I would advise कि आप वीडियो को देखिए जिसके जरिए आपको बहुत सारे ऐसे बेसिक पॉइंट्स मिलेंगे जिससे आपको समझ आएगा कि हाँ, हम भी बच्चों हिस्ट्री को बहुत ही ईज वे में कर सकते हैं, ठीक है। मेन जो मेरा कॉन्सेप्ट है डेट्स को याद करवाना, ठीक है। तारीखें याद करना सबसे बड़ा टास्क होता है एसएसटी में, चाहे वो आपकी हिस्ट्री हो, चाहे वो आपका मतलब अगर टेंथ के बच्चे देख रहे हैं तो टेंथ में तो बहुत ज़्यादा डेट्स हैं क्योंकि नेशनल मूवमेंट वाले चैप्टर आ जाते हैं, right. Now I am here के दो चार ट्रिक्स आपको यूट्यूब पे बच्चों बहुत सारी वीडियोस मिलेंगी, लेकिन यहाँ पे हम जो देखेंगे स्टोरी फॉर्मेट में नहीं देखेंगे। मैं आपको दोनों ही दोनों ही चीज़ों में कंपैरिजन दिखाऊंगी जिससे शायद आपको समझ आएगा कि हाँ ये मेथड इजी वे में है and we can have a basic concept और बहुत ही इजी वे में हम इसको कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करेंगे बच्चों। What is the easiest way to study the history and कैसे हम दो चीजों को बहुत ही आसानी तरीके से याद करेंगे, डेट्स और डेटा, ठीक है। हमारा डेटा क्या बोलता है, हमारे डेट्स क्या बोलती हैं, उसको कैसे याद करना है, data is your theory part, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो बच्चों मैं बताऊंगी आपको कि आपको वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करना है ताकि हम और इंकरेज हो जाएं और सारी ऐसी वीडियोस बनाने के लिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं बच्चे। फर्स्ट थिंग, हिस्ट्री का जब भी नाम आता है तो हमारे जो शक्ल है वो कभी भी स्माइलिंग करती हुई नहीं नजर आएगी, ठीक है। We always tend to get a very stressful mind के भैया हिस्ट्री पढ़नी है, ठीक है। तो इसी आ, हम जो आ, इसी इसी जो हमारा प्रेशर पड़ता है ना, इसी प्रेशर को कम करेंगे, ठीक है। Okay, everybody had joining the session, जल्दी जल्दी से आ जाओ फटाफट। मैम क्विक क्विक, मैम तो बेटा रेडी है, लेकिन आप तो आइए, चलो जल्दी से आइए फटाफट से ज्वाइन करिए। Very good afternoon Khushi Dubey ji, okay. So everybody joining the joining the session, जल्दी से आ जाओ फटाफट, हम स्टार्ट करते हैं। ओके, चलो तब तक लेते हैं थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन जब तक सब सब जुड़ रहे हैं। चलिए स्टार्ट करेंगे बच्चों। सबसे पहले तो जो हिस्ट्री का नाम जुड़ता है तो सबसे पहले इवेंट आता है भैया क्या करना है, हमें बहुत सारी चीजें करनी है and the main thing is history में याद बहुत करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे अगर मैं इसको मैथ्स से कंपेयर करूँ ना, मैथ्स है हमारा समझने वाला बच्चे, ठीक है। मैथ्स में आपको खाली एक फॉर्मूला चाहिए and you can use your mind to solve. लेकिन जब हिस्ट्री की बात आती है, मैं एग्री करूंगी, ठीक है, हिस्ट्री को ना याद बहुत करना पड़ता है, मैंने किया है, ठीक है, तभी मैं आपके सामने खड़ी हूँ। लेकिन यहाँ पे हम हिस्ट्री को याद भी करेंगे, याद तो बच्चों करना ही पड़ेगा, there is nothing to understand, you have to remember. कहानियां याद करते हो ना, तो कहानियों के जरिए ही बच्चे हम लोग सिर्फ यहाँ पे याद करेंगे चीजों को। चलो जल्दी से आ जाओ फटाफट से, ताकि मैं आपको टिप्स और ट्रिक्स में, अ, इंक्लूड करूं। जल्दी आइए फटाफट से। Okay, so let's move on, आगे देखते हैं और इसी को कंटिन्यू करेंगे। अभी जो हमारे सामने चीजें आती हैं कि हम हिस्ट्री को दो चीजों में बच्चे यहाँ पे देखेंगे। The things that is to learn in the history, first आता है डेटा और डेट्स। मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, ठीक है। डेट्स 1947 में, चलो मेन मेन डेट तो याद हो जाती है भैया। 1947 में हमारा देश आजाद हुआ था। 50 में मैंने आपको पहले भी अपनी क्लासेस के शेड्यूल में भी बताया है, 50 में क्या हुआ था, हमारा रिपब्लिक डे जो सेलिब्रेट होता है, कॉन्स्टिट्यूशन रिलीज हुआ था, राइट। बट उसके अलावा क्या, 1920 की अगर बात कर दो, अभी अगर मैं पूछूं चलो वर्ल्ड वॉर, वर्ल्ड वॉर वन कब हुआ था, विश्व युद्ध पहला कब हुआ, दूसरा कब हुआ, ठीक है, कैसे, यहाँ पे आ जाता है हमारे माइंड में एक बहुत ही बढ़िया वाला क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो अब वो डेट्स आ गई। अब इसी के साथ ही सेकंड जो हमारे पास आता है, okay everybody is joining, a very good afternoon बच्चों, जल्दी जल्दी से आ जाओ। Good afternoon, good afternoon, attitude girl Karthik Surya Prakash, so जल्दी आइए। ओके, सो डेट्स आ जाती हैं और डेटा, डेटा बच्चे होता है, मैंने आपको क्या बताया, 1947 में हमारा देश आजाद हुआ था। तो ये वाला जो कॉन्सेप्ट है ये हमारे माइंड में बिल्कुल बैठ चुका है। क्यों? क्योंकि हमने बहुत बार देखा है ना, ठीक है, हमने बहुत बार सुना है, हर साल हम इस चीज को सेलिब्रेट करते हैं, पर इसके अलावा भी काफी डेट्स होती है, ठीक है। 1920 में पूछ लो क्या हुआ था, नहीं पता, ठीक है, चाहे आप सिक्स स्टैंडर्ड के बच्चे हो, चाहे आप टेंथ स्टैंडर्ड के बच्चे हो, डेट्स तो हर जगह ही होती है, ठीक है। चलो एवरीबॉडी इज ज्वाइन, बहुत सारे बच्चे अभी आ गए हैं, स्टार्ट करती हूँ मैं। सबसे पहला जो मैंने देखा, जब मैंने भी सर्च आउट किया तो मुझे बहुत सारी चीजें, जब मैं भी पढ़ती थी, ठीक है, तो मुझे बहुत सारी चीजें ऐसी एक फॉर्मेट मुझे नजर आया यहाँ पे, डेट्स को याद करने का स्टोरी मेथड, ठीक है। सम ओल्ड मेथड में मुझे स्टोरी मेथड नजर आया। अब ये स्टोरी मेथड क्या है, इसमें बच्चे मैं आपको बताऊंगी क्या होता है। जैसे कि इन्होंने ना नंबर्स को, नंबर्स को कुछ काउंटडाउन दे दिए, ठीक है, वन का ए बना दिया, ठीक है, इस तरीके से नंबर्स को कुछ मीनिंग बना दिया। उसके बाद वो स्टोरी बनाते हैं, स्टोरी के जरिए वो उन इवेंट को याद रखते हैं, ठीक है। लेकिन आपकी बुक में अगर पचासों डेट हैं, पचासों डेट को आप कैसे याद रखोगे? Doubt, hashtag doubt, good afternoon ma'am, very good afternoon बच्चे। तो यहाँ पे 1947 में यानी कि कितनी स्टोरीज आप बनाओगे, एक ही चैप्टर में आपकी बीसियों डेट है, कितनी आप स्टोरीज बनाएंगे, एक एक वर्ड को पहले आपको अरेंज करना पड़ेगा, फिर हर एक डेट के हिसाब से आपको स्टोरी बनानी पड़ेगी। तो ये जो मेथड है ना, मुझे तो बड़ा ही फ्लॉप सा लगा, लेकिन इसके अलावा जो मैं करती थी वो कैसे करती थी वो मैं आपको बताऊंगी। कैसे मैंने इतनी सारी डेट्स याद करके मैंने पूरा हिस्ट्री का सब्जेक्ट पढ़ा, ठीक है। सो स्टोरी मेथड तो मुझे बिल्कुल ही फ्लॉप लगा है।
आगे चलते हैं। यहाँ पे जब मैंने इसको करने की कोशिश करी, मेरे माइंड भी ऐसे ही हुआ, ठीक है, I I got very confuse. Now what happen, अब बच्चे यहाँ पे मैंने भी ट्राई किया जब, तो 50 से 60 स्टोरी एक तो बनाए कैसे, 1947 में क्या हुआ, 20 में क्या हुआ, इतनी सारी स्टोरी बनाने में एक तो टाइम कंज्यूमिंग सबसे ज्यादा है, क्या है, टाइम टेकन है, ठीक है, इतना सारा समय लगता है, हमारे पास पढ़ने का टाइम नहीं है, हम लोग कहानियां कहाँ बनाएंगे, ठीक है। तो इसलिए मैंने क्या किया, व्हाट टू डू वाला जब क्वेश्चन आता है, ठीक है, अब करें क्या, तो नाउ आज के जो सबसे पहली ट्रिक है is the make audio files. आप क्या कर सकते हैं, आजकल तो व्हाट्सएप है, ठीक है, everybody having different kind of apps, तो आप क्या कर रहे हैं, आवाज़ नहीं आ रही, ठीक है, मैं बोल तो सही से रही हूँ बच्चे, ठीक है, ओके, मेक ऑडियो फाइल्स। आप क्या कर सकते हैं, ऑडियो फाइल्स बना सकते हैं। अपना व्हाट्सएप पे एक पर्सनल ग्रुप बना लिया, मैंने भी ऐसे किया हुआ है, अपना एक खुद का ग्रुप बना हुआ है, मैंने किसी को ऐड ऑन किया, उसको फिर हटा दिया, ठीक है, तो मेरा वो पर्सनल ग्रुप हो गया माई नोट्स के नाम से। आप ऐसे ही अपने फोन में भी ऑडियो क्लिप्स रिकॉर्ड कर सकते हैं। मैं ये नहीं कह रही पूरे चैप्टर की कहानी उसमें भर लेना, ठीक है, मैं भी आपको बताऊंगी कैसे आप रिकॉर्ड करोगे। आप एक एक डेट के हिसाब से ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। Make audio files of important dates only. For example, इसमें आप किस तरीके से, I can't hear you, okay, so okay, so make audio files of important, जैसे कि डेट्स का, ठीक है। अब इसको एक्सप्लेन करूंगी, ध्यान से समझना मैं कहना क्या चाहती हूँ, ठीक है। I know बहुत सारी चीजें कंफ्यूज हो रही होंगी। आप ऑडियो फाइल बच्चे कैसे बनाओगे, सबसे पहले तो जैसे एक चैप्टर में आपके 50 डेट्स हैं, फॉर एग्जाम्पल हमारे देश में अंग्रेज आए थे 1707 में, ठीक है, वो लेके आए थे अपने साथ बहुत सारी चीजें। उसके बाद उन्होंने 1720 में क्या किया, उन्होंने टीपू सुल्तान जी को कब हराया, ठीक है। हमारी ऐसी ऐसी डेट्स हमारी एट्थ स्टैंडर्ड में काफी सारी होती हैं, ठीक है। तो इन डेट्स को मैंने क्या किया, एक डेट सेवनटीन सेवन, सेवनटीन सेवन, इसमें क्या हुआ था, ब्रिटिशर्स केम, ठीक है, एक ऑडियो, उसी के साथ ही उस चैप्टर में जितने भी 10 ऑडियो थे मैंने सबके एक एक क्लिप बना लिए, राइट। तो उस क्लिप के हिसाब से मुझे लर्न करना इजी, इजी हो गया। अब इसका एग्जाम्पल मैं आपको रिटर्न में दिखाती हूँ। Now if you want to make a chapter wise audio clips, आपके बुक में 10 चैप्टर हैं, आप सिर्फ 10 ऑडियो बनाइए। ऐसा नहीं कि बड़े बड़े ऑडियोज आप बनाएंगे, एक चैप्टर के आप एक ऑडियो फाइल बना लीजिए, एक पूरी फाइल बना लीजिए, उसमें आप सारी डेट्स, 10 अगर डेट है, ज़्यादा नहीं होती, मैम ने आपको बताया होगा कि नाइन, अ, कितनी, कितनी डेट्स आप उसमें हो सकता है, तो आप उसमें इंक्लूड कर सकते हैं, राइट ना। Okay, okay Sushmita, okay, write all the dates in ascending order. चलो क्लिप रिकॉर्ड कर ली, ठीक है। अब आप 18, 17, 19। असेंडिंग ऑर्डर पता है ना बच्चे क्या होता है? बड़े से छोटा, सॉरी छोटे से बड़ा, डिसेंडिंग बोल दिया मैंने, छोटे से बड़ा। तो आप सबसे पहले 17 की डेट्स की फाइल रखेंगे, फिर 18 की, फिर 19 की। काम थोड़ा मेहनत वाला नहीं है, सिर्फ आपको क्या करना है, याद करने के दूसरे दूसरे तरीके निकालने हैं, ठीक है। क्विज बच्चे लास्ट में आएगा। ओके, सो इसी तरीके से आप असेंडिंग ऑर्डर में क्रिएट करके फोल्डर को अपलोड कर सकते हैं। अब इसमें मेरी बात समझो और एग्जाम्पल देखो। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले डेट आती है 1914, ठीक है। मैंने आपको क्या बताया, world war one begin, audio clip stop, next, ठीक है। 1918 वर्ल्ड वॉर वन एंड्स, ऑडियो खत्म, ठीक है। नेक्स्ट आपका 1939 वर्ल्ड वॉर टू बिगिंस। ये कुछ मेन डेट्स हो गई। मैम हमारे एग्जाम में आएंगे 40 मार्क्स वाली पहली क्लास सेवन की Doubtnut पर तैयारी तो बच्चा हर किसी की हो रही है, आप लाइव क्लासेस ले लो, हर हर एग्जाम की तैयारी हो रही है, ठीक है। सो, इस तरीके से 14, 18 और 39 हुआ असेंडिंग ऑर्डर। आप असेंडिंग ऑर्डर में क्रिएट करके अपना फोल्डर बना लो। अब क्या करना है, small to big, yes Sushmita, small to big is ascending order, ठीक है। इसी तरीके से आप फोल्डर बनाएंगे, आपको क्या होगा, एक ही क्रिएट करना है, यानी कि अगर 15 से 20 डेट आपके एक चैप्टर में होती है तो आपको सिर्फ 1-2 मिनट दे रहे हैं और आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। सो वन चैप्टर वन ऑडियो, उसमें सारी डेट्स ले लेना, अब अपनी ही आवाज रिकॉर्ड कर लेना। जब भी बैठो फोन में रीड लगाओ, गाने तो मत सुनता ही है ना, ठीक है, फोन में रीड लगाओ और आराम से आप अपना डेटा रिकॉर्ड कर सकते हो, बार बार उसको रिकॉल कर सकते हो। रिकॉल करने से क्या होगा, आपकी जो बार बार मेमोराइजेशन पावर है ना वो स्ट्रांग हो जाएगी and you will able to record it again and again, ठीक है। आप उसको बार बार सुनोगे तो अच्छा रहेगा, ठीक है। Very easy trick, thank you so much बच्चे। चलो आगे चलते हैं, इसके बेनिफिट क्या होंगे। सबसे पहले मैंने आपको स्टोरी मेथड बताया था ना कि ना 1947 के हिसाब से स्टोरी बना लेना, ठीक है। अब स्टोरी बनाना भी बड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा, how you will remember, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, हमने ऑडियो मेथड ले लिया, फोन में रिकॉर्ड करना। अच्छा बुक खोली, 1947 में ये हुआ था, 1918 में ये हुआ था, ठीक है, क्लियर है। स्टॉप किया, सेव किया, असेंडिंग ऑर्डर में लगा लिया, ताकि जब भी खोलना है हम खोल के उसको चेक कर सकते हैं और सुन सकते हैं, ठीक है। Now benefit क्या आता है इसमें, बेनिफिट क्या आता है बच्चे कि आपका टाइम सेव करता है, सेव योर टाइम, ठीक है। आपको कुछ नहीं लिखना, आपको टेक्नोलॉजी यूज करनी है। मैं यहाँ पे ये कहूंगी, you are using your phones, ठीक है। और हमारा फोन आजकल इतना हाईटेक है कि उसमें सब कुछ है, एवरीथिंग इज देयर, ठीक है। हम अपने फोन्स को यूज कर सकते हैं, हम अपने उसमें ऐप इंस्टॉल करके स्पेशली फोल्डर बना सकते हो, ठीक है। अगर आपके पास सिस्टम है तो आप अपने कंप्यूटराइज में, कंप्यूटर में कर सकते हैं सेव, फाइल फोल्डर बना सकते हैं। You can use your break time to revise a date.
आपका ब्रेक टाइम हुआ है, ठीक है, मम्मी ने कहा है चलो अब एक घंटे आप खेलने चले जाओ, या फिर आप टीवी देख रहे हैं, या फिर आप म्यूजिक सुन रहे हैं, तो म्यूजिक सुनने की जगह अगर आप एक मिनट उसको सुन लेंगे तो आपको क्या होगा, वो सारी डेट्स रिकॉल हो जाएंगी, ठीक है। और हम जब बार बार किसी गाने को सुनते हैं तो हमें वर्डिंग्स याद हो जाती हैं। ऐसे ही हमारे इसके इवेंट्स भी। हाँ, कई बच्चे कहेंगे भैया हमारा फ्री टाइम है उसमें भी हम पढ़ें, ठीक है, तो बच्चे आप कुछ करना है तो मेहनत तो करनी पड़ेगी ना, राइट। सो यहाँ पे आप ब्रेक टाइम को यूज कर सकते हो, ठीक है। एक ये चीज हो गई। नाउ, uh, थर्ड पॉइंट जो हमारा आता है, it saves your energy and easily you can revise all your dates, ठीक है। आपके पास क्या होगा, आपकी एनर्जी सेव होगी, प्लस आपकी सारी डेट्स एक साथ ही रिवाइज हो जाएंगी। मतलब एक चैप्टर पूरा आपका कंप्लीट, ठीक है, you will complete all your one chapter and that is the best thing about this idea, ठीक है। ये मैंने थोड़ा बहुत अप्लाई किया था, ठीक है। नाउ, uh, इससे आप, आप जब भी फ्री टाइम में ऐसे करके बैठो, ठीक है, तो आपको सिर्फ हेडफोन्स लगाने हैं और you can use your lead, hand free लगाओ and you can just revise your dates, ठीक है। मैम मेरा पर्सनल मोबाइल नहीं है, कोई बात नहीं, इसमें पर्सनल मोबाइल की जरूरत भी नहीं होती, ठीक है। आप सेवन्थ में होंगे, स्तुति सोलंकी, अच्छे ये तो मेरी सिक्स की बच्ची है, तो ऑब्वियसली बात है कि आपके पास नहीं होंगे तो you can use your mother's phone, मम्मा डांटेंगे नहीं क्योंकि आपको काम की चीज़ कर रहे हो, ठीक है। ओके, नाउ नेक्स्ट, अब यहाँ पे ना इस चीज़ को और एक्सप्लेन करने के लिए मैंने यहाँ पे एक डेटा दिया है। हम स्कूल तो रोज जाते हैं, हम नहीं मतलब आप जाते हैं, ठीक है, मैं ऑफिस रोज जाती हूँ, ये आपका स्कूल है और आपका घर ये है, ठीक है। अब आप सोचो कि आप अगर फर्स्ट टाइम किसी न्यू स्कूल में एडमिशन ले रहे हो तो आपको बहुत टाइम लगेगा, भैया रास्ता यहाँ से जा रहा है कि कहाँ से जा रहा है, आपको बहुत घूम घूम के आप जाओगे, एक बार, दो बार, तीन बार। लेकिन जब आप रेगुलर जाओगे, डेली जाओगे, तो अगर आप आंखें आपके ब्लाइंड फोल्ड कर देना, आपको पट्टी वट्टी बांध दे, तो भी आप शायद डायरेक्टली पहुंच जाओगे, हाँ यहाँ से रेड आएगा, यहाँ से लेफ्ट आएगा, ठीक है, यू कैन अंडरस्टैंड। नाउ यहाँ पे मैं आपको यही समझाना चाहती हूँ बच्चे, अगर आप ऑडियो क्लिप्स को बार बार सुनेंगे, ठीक है, just for five minutes, just for ten minutes, तो आपको क्या होगा, जो डेट्स आपका सबसे बड़ा एजेंडा है ना हिस्ट्री में, जिसकी वजह से हमें हिस्ट्री बोरिंग लगती है, ठीक है, वो शायद यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। Yes Stuti, you are in seventh, I know, मैंने सिक्स बोल दिया, ठीक है। तो यहाँ पे आपका डेट्स जो है वो रिजॉल्व हो जाएगा, ठीक है। सो ये अंडरस्टैंड हो गया। नाउ अब आता है थ्योरी पार्ट। इतनी बड़ी बाबर की और हुमायूं जी की और अकबर जी की कहानी हम पढ़े कैसे, कौन किसका बेटा था, इसी में कंफ्यूजन हो जाता है, राइट। तो यहाँ पे बच्चों थ्योरी पार्ट को रिवाइज करने के लिए मुझे ऐसा लगता है कि आपको रिकॉलिंग मेथड यूज करना चाहिए। जब मैं थी ना अपनी क्लासेस में, तो यहाँ पे बच्चों हम क्या करते थे, रिकॉल करते थे चीजों को, ठीक है। हाउ डू आई रिकॉल? जो भी चीजें हमने पढ़ी है ना, हम उसको बार बार रिकॉल करते थे, ठीक है, जितनी भी चीजें हमने पढ़ी है। फॉर एग्जाम्पल, मतलब जैसे मैंने आपको वर्ल्ड वॉर का बताया, राइट, सो वो कब हुआ, कैसे हुआ, ये सारी चीजें हम रिकॉल करेंगे and we can understand better. तो आप रिकॉलिंग मेथड यूज कर लो, कहानी में एक बार पढ़ लिया, ठीक है, नाउ यू कैन, आप बार बार उसको रिपीट करते रहो, अच्छा ध्यान रख लो, तो आपको वो चीजें अपने आप याद हो जाएगी। मैम मुझे कि हिस्ट्री के क्वेश्चन आंसर याद नहीं रहते, तो याद करने के लिए बच्चे बता रही हूँ मैं, आप अपने वर्ड्स में उसको लिखो। रिकॉल तो चलो कर लिया, ठीक है, आप उसको ओन वर्ड्स में लिख लो। याद इसलिए नहीं होते जस्ट बिकॉज के आंसर्स काफी बड़े होते हैं, मुझे भी याद नहीं होते थे, ठीक है, लेकिन मैंने उसकी स्टोरी को समझ के यहाँ पे अपने शब्दों में कहानी लिखी। जब हम अपने वर्ड्स में कहानी लिखते हैं, जैसे मैंने ये कुछ नहीं बनाया, ठीक है, I have just made it, ठीक है, जो मुझे समझ में आया मैंने लिख दिया। रिकॉलिंग मेथड में करती थी अपने कहा, अपने शब्दों में। अच्छा, हिंदी और इंग्लिश दोनों के वर्ड्स यूज करो। बाबर हिंदी में इंग्लिश में लिखा, यहाँ आए थे, मैंने इस टाइप से नोट्स बनाए, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, पूरा जो उसका कॉन्सेप्ट था ना वो मुझे याद हो जाएगा और मैं अपने शब्दों को ज्यादा अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाऊंगी इंस्टेड ऑफ जो बुकिश लैंग्वेज होती है बहुत सारी वो, ठीक है। Now next is note down important points. हम क्या करते हैं, जिस भी इवेंट का जो भी आ, बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट इवेंट होगा ना, उसको हम कॉपी में नोट डाउन कर लेंगे, ठीक है। जैसे आज क्या डेट है, twenty six Jan, sorry twenty six June, sorry twenty six June है, तो हमने जो भी इवेंट करना है आज, जो भी आज पढ़ा है ना, हम उसको डायरी में नोट डाउन कर लेंगे। फॉर एग्जाम्पल आपकी एक ऐसी कोई भी डायरी होगी ना फालतू वाली, ठीक है, उसको बना लेना, डेट वाइज उसमें लिख लेना जो भी आपने जिस दिन पढ़ा है। आपको जब रिवाइज करना होगा जस्ट फ्लिप इट ऑन और आपको सारी चीजें बच्चे रिवाइज हो जाएगी, ठीक है। इसी तरीके से आपको मे बी हिस्ट्री इजी लगने लगे और आप शायद पढ़ लें। सिविक्स बोरिंग क्यों लगती है? सिविक्स बच्चे मेरा तो फेवरेट सब्जेक्ट है, <laughs> मैं एसएसटी में हुई इसलिए, क्योंकि सिविक्स और हिस्ट्री मेरे तो फेवरेट सब्जेक्ट है, ठीक है। सो सिविक्स बोर, सिविक्स को इंटरेस्टिंग करने के लिए भी चलो मैं किसी दिन आइडिया सोचूंगी और आपको बता बताऊंगी। वैसे सिविक्स को करने के लिए आप जीके का सहारा ले सकते हो, क्योंकि सिविक्स इज जस्ट के क्या है, your civics is just the normal thing, ठीक है, वो आपके जो इवेंट्स होते हैं उसके लिए नॉर्मल है। चलो अब फटाफट से क्विज करते हैं, दो क्वेश्चन आएंगे जो भी हमने आज पढ़ा है, ठीक है। Now first question, when did the World War One begin? 1914, 1918, 1920, 1947.
Okay, next. Uh, next question is, oh shit. Next question is there in your screen. आपको push. Okay, which method suggested to suggested to you to recall all your dates with ease? ठीक है, कौन सा मेथड मैंने आपको बताया? Story method, recalling method, audio recording method या फिर ऑल ऑफ दीज? जल्दी बताओ बच्चे। ओके डन। सो नाउ एक बार आंसर्स ले लेते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। इजी था बच्चे, मैंने आपसे स्टोरी उसके दौरान यही क्वेश्चन पूछे हैं। When did the world war one begin? कब हुआ था बच्चे? इट वाज इन 1914, 1914 में ये हुआ था, right. Next is which method suggested to you to recall all your dates with ease? आपको कंफर्टेबली मैंने क्या बताया, आप किस तरीके से अपना जो, अ, सारा डेटा है वो कैसे याद कर सकते हैं, that is by the audio recording method. ठीक है, तो दो चीजें मैंने बताई हैं, I hope you have understood और आपको सही लगा हो। कुछ और अगर इसके बारे में आपको जानना है just let me know in to the comment section. ठीक है, मैं उसके ऊपर जरूर काम करूंगी। साथ ही बच्चों अगर आपको सही लगा हो वीडियो या कॉन्सेप्ट तो आपको जस्ट क्या करना है, लाइक शेयर एंड कमेंट और सब्सक्राइब कर देना चैनल को। थैंक यू सो मच बच्चों, टेक केयर, हैव अ नाइस।